हेलो प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं यूपी टेट का सॉल्व पेपर, पर्यावरण अध्ययन की इंपोर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को 5 जुलाई से पहले आप सभी लोग जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख रहे हैं, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बिल्कुल एग्जाम में आ सकता है। वन्य प्राणियों की विलुप्त होने का प्रमुख कारण क्या है? क्वेश्चन नंबर 121 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 होगा, आवास स्थान को क्षति। वर्तमान में वन्य प्राणियों की संख्या कम होती चली जा रही है क्योंकि आज का मानव वन्य प्राणियों के आवास को नुकसान पहुंचा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर 122, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है? आंसर जानते हैं तो कमेंट करेंगे। 122, 122 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा, नोट कर लें। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है? 21% करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पे, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल वन्य संरक्षण से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 123, 123 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड होगा, शांत घाटी, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 124, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। 124 है क्वेश्चन, पश्चिमी राजस्थान के मरुस्थल प्रसार को रोकने एवं मृदा अपरदन को कम करने हेतु उपाय क्या है? 124 एग्जाम में आया था, अच्छा क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन थर्ड होगा, वनारोपण, नोट कर लें। मृदा अपरदन को कम करने हेतु उपाय किया है, वनों का रोपण हो, ठीक है, वनारोपण करेक्ट आंसर होगा। 124 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर 125, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। 125, बीज पानी मिट्टी क्या है? बीज पानी मिट्टी क्या है? 125 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड सही होगा, क्या है? संसाधन करेक्ट आंसर होगा। 125 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सेकंड, बीज मिट्टी पानी क्या है? संसाधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 126, वनस्पति प्रधान पारिस्थितिक तंत्र को कौन सी संज्ञा संज्ञा प्रदान की जाती है? 126 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? 126 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, नोट कर लें, फॉर्मेशन, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 127, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। एग्जाम में बिल्कुल आ सकता है, इसलिए आप लोग कमेंट जरूर करें 127 का करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है। सागरीय बायोम में प्राथमिक उपभोक्ता किसे कहते हैं? 127 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा, नोट कर लें, फाइटोप्लैंक्टन, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 127 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर 128, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। कौन सा बायोम सबसे कम विविधता तथा जैव भार वाला बायोम है? 128 का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। 128 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा टुंड्रा बायोम, ठीक है। दोस्तों अगर आप रेगुलर वीडियो हमारे पाना चाहते हैं तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी जरूर दबा दें। क्वेश्चन नंबर 129 है स्क्रीन पर, एक परितंत्र में मानव व सभी जंतु होते हैं, क्या होते हैं? 129, 129 का यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? 29 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड होगा उपभोक्ता। नोट कर लें, एक परितंत्र में मानव तथा सभी जंतु क्या होते हैं? उपभोक्ता होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर 130, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। पौधे किस प्रकार का जल अवशोषित करते हैं? 130 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। नोट कर लें, 130 का यहाँ पर बच्चों करेक्ट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन केशिका जल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 131, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बिल्कुल एग्जाम में आएगा। अगर आप CTET MP TET VARG 3 की तैयारी कर रहे हैं तो सभी क्वेश्चनों को देखें। औद्योगिक नगर के निकटवर्ती वन में लाइकेन एवं बायोफ्राइटा पादप मरने लगे हैं, किस प्रदूषक की संख्या के अधिकता के कारण ऐसा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है। 131 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा, नोट कर लें, पहला ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर 132, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। सर्वप्रथम पारिस्थितिक तंत्र की परिकल्पना प्रस्तुत की। 132 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 होगा, नोट कर लें, टेस्ले ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर 133, अधिक वर्षा वाले उष्ण क्षेत्रों में भारी वर्षा होती है, वहाँ वन होते हैं कितने, ठीक है, जल्दी से कमेंट करें। 133, 133 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, नोट कर लें, सदा हरित वन होते हैं, ठीक है, नोट कर लें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। 134 क्वेश्चन है स्क्रीन पर, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट जरूर करें। 134, प्लास्टिक किस प्रकार का अपशिष्ट पदार्थ है? Very very most important question exam में आ सकता है। प्लास्टिक किस प्रकार का अपशिष्ट पदार्थ है? 134 का यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, जीवों द्वारा अपघटनीय प्रदूषण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आपका 35, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। सूर्य की रोशनी से पराबैंगनी विकिरण विकिरण से प्रक्रिया होती है जिसमें उत्पादित होता है। 135, 135 का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। ओ थ्री ओजोन, ठीक है, नोट कर लें। सूर्य की रोशनी से पराबैंगनी विकिरणों से प्रक्रिया होती है जिससे उत्पादित होता है। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होगा, ओ थ्री, ठीक है। 135 का आपका थ्री ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख ले स्क्रीन पर 136, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे जरूर इसका सही आंसर क्या होगा, एग्जाम में आ सकता है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। 136, 137। आद्य जीव की उत्पत्ति कहाँ पर हुई, भूमि पर, नदी पर, सागर में या आकाश में। 136 का प्यारे बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, ठीक है। आद्य जीव की उत्पत्ति कहाँ पर हुई, सागर में हुई। क्वेश्चन नंबर 137 है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है, कमेंट करके बता दें। 137 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, 29 दिसंबर को। नोट कर लें, नोट कर लें, ठीक है। विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है आपका 29 दिसंबर को। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है, नोट कर लें। 137 का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट होगा, 29 दिसंबर को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर 138, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। वन संरक्षण हेतु चिपको आंदोलन कहाँ चलाया गया? Very very most important question है 138। 138 का बच्चों आंसर जानते हैं तो कमेंट करें। 138 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, उत्तराखंड में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। आज का क्वेश्चन नंबर है आपका 139, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से आप लोग यहाँ पर कमेंट कर दें, ठीक है। मृदा संरक्षण की जैविक विधि के अंतर्गत फसल बोने से पूर्व खांचे कटक बनाई जाती है, इस विधि को क्या कहते हैं? 139 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, समोरेखीय कृषि। नोट कर लें, 139 का करेक्ट ऑप्शन होगा आपका थर्ड होगा, ठीक है। प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? Very very most important question है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। 140 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर होगा, सूर्य होगा। नोट कर लें, प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, सूर्य आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। 139 का थ्री ऑप्शन होगा और 140 का आपका फोर ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 41, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा।
किस बायोम में प्राथमिक उत्पादकता सर्वाधिक पाई जाती है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। 141 का प्यारे बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, विषुवतीय वन बायोम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। एक तालाब परितंत्र में बड़ी मछलियां, कछुए, मेढक होते हैं, उत्पादक होते हैं, अपघटक होते हैं, प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं या द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं। 142 का प्यारे बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा, नोट कर लें, द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में बिल्कुल आ सकता है, बिल्कुल very very most important question है। इस क्वेश्चन को आप लोग डायरी में नोट कर लें। डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। 143, 143 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, नोट कर लें। ओजोन परत की मोटाई मापने में डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। 144 क्वेश्चन है स्क्रीन पर, अगर आप लोग आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे। 144 जुगाली करने वाले पशुओं से जिस ग्रीन हाउस गैस का निस्सरण होता है वह है। 144 का प्यारे बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, मैथेन आपका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, रेगुलर वीडियो पाना चाहते हैं तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबा दें। 145 क्वेश्चन है स्क्रीन पर, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की एक रिपोर्ट के अनुसार एक भूरे रंग की धुंध अथवा एशियाई भूरे रंग का बादल जो एशिया के 10 मिलियन वर्ग किसी आकाश पर आच्छादित है, तबाही कर सकता है, मचा सकता है। 145 के यहाँ पर 4 ऑप्शन करेक्ट होगा, उपयुक्त तीनों, यानी वर्षा के रूप में, मानवीय स्वास्थ्य के क्षेत्र में, अनाज उत्पादन में। नोट कर ले, 145 का करेक्ट आंसर है आपका 4 ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 146 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। मानव जनित पर्यावरण प्रदूषक कहलाते हैं, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। 146 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, नोट कर लें, हुमोलिन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख ले 147, पेयजल में आर्सेनिक प्रदूषण सर्वाधिक है, कहाँ पर है? 147 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, कानपुर में है। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर 147 का सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 148 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे बच्चों सही आंसर क्या होगा। औद्योगिक मलबे से सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण होता है। 148 का करेक्ट आंसर क्या होगा कमेंट करें। 148 का प्यारे बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, चमड़ा उद्योग से। नोट कर लें, औद्योगिक मलबे से सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण होता है चमड़ा उद्योग से। क्वेश्चन नंबर 149, विश्व की ग्रीन हाउस गैसों में भारत का अधिभाग कितना है? Very very most important question है, आंसर जानते हैं तो कमेंट करें।
149 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका फाइव होगा, फाइव प्रतिशत यानी फोर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा 149 का, ठीक है, फाइव प्रतिशत आपका करेक्ट आंसर होगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है number 50, very very most important question है, किस तत्व के लगातार संपर्क के कारण ब्लैक फुट नामक रोग हो जाता है? 150 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा आर्सेनिक। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स।